इस्ट्रेंट्स वेलकम बेग तुड़े 19 एक्टूबर 2020 आज से आपका विद्याले खुल गया है दस से सारहे बारा नौ और दस कच्छा के विद्यातियों को आना है और दूसरी पाली में एक से चार ग्यारा और बारा के विद्यातियों को ही पहना है आज हम आपको पढ़ाँ पढ़ा रहे हैं किसे को संखेप में समझ लीजे प्रजेंट परफेक्ट तेंस के वाक्यों के अंत में चुका है चुकी है चुके है अथवा या है ये है ये है आदी शब्द आते है जैसे कि लड़के क्रिकेट खेल चुके हैं, वह खाना खा चुका है, वह निवन्द लिख चुका है, किसान खेत में धान बो चुके हैं, आदी आदी अंग्रेजी में इस टेंस के वाक्यों में यदी वाक्य अफर्मेट्व है, अधासाधान वाक्यों उसमें नहीं शब्द नहीं आया है, और कोई प्रश्न भी नहीं पूछा गया है, बल कि कोई बास स्विकार की गई है, ऐसा वाक्य के अफर्मेट्व कहलाता है, जैसे कि लड में subject के बाद में has यह have verb की फ़र्ड फ़र्म object और अधर तेंग लिखते हैं negative sentence में subject के बाद में has not यह have not verb की फ़र्ड फ़र्म और आपजेक्ट और अधर वर्ड लिखते हैं इसी तरह से yes or no टाइप integrative sentence है तो उसमें has यह है पहले लिख देते हैं उसके बाद subject फिर verb की third form, फिर object, फिर other thing इसी तरह से qw type अगर integrative sentence है तो उसमें हम सबसे पहले question word लिखते हैं question word के बाद has या have, फिर subject फिर verb की third form, फिर object फिर other word तो ये present perfect tense का संशिप्त पर्चे हुआ अब present perfect tense के वाकियों कि हम पैसे हुआ, इस कैसे बनाते हैं इसको ध्यान दीजिए, अगर informative sentence है तो new subject की बाद में has या have plus been, plus verb की third form plus by, plus new object है यदि sentence negative है, तो new subject plus has या have plus not, plus been plus verb की third form plus by, plus new object यदि दिय गया वाक की yes or no answer type interrogative sentence है तो उसमें has या have plus new subject plus been plus verb की third form plus by plus new object लिखते हैं यह दिया गया sentence question word type integrative sentence है तो qw has या have plus subject plus been plus verb की third form plus question mark question mark की असार no answer type में भी लगाएंगे दूसरा सबसे मात्रपोन यह है कि हम has और have किसके साथ लगाते हैं एक वचन subject है he she it या कोई भी एक नाम है तो उसके साथ है लगाते हैं और बहुचन subject है जैसे i, we, you, they या एक से अधिक नाम या ऐसा कोई शब्द जिससे बहुत सारी चीजों का या व्यक्तियों का बहुद होता हूँ तो उसे बहुचन subject कहते हैं और बहुचन subject के साथ have का प्रयोग किया जाता है हमेशा याद रखिए एक वचन के साथ has, बहुचन के साथ has not, बहुचन के साथ have not एक वचन के साथ has not been, बहुचन के साथ have not been sentence, example के लिए the boys have played the cricket लड़के cricket खेल चुके है the cricket has been played by the boys अथाथ cricket लड़कों के द्वारा खेला जा चुका है इसमें क्या परिवतन किया इसमें परिवतन केवल ये किया कि जो cricket था उसको बना दिया नया subject है और जो boy था उसको बना दिया objective तो the cricket has उस new subject के बाद में has been वर्ग थी play उसकी third form लगा दिया play फिर by लगाया नियमान साथ फिर new subject बन गया the boys पैसिवाइस बन गया the cricket has been played by the boys दूसरा है the farmers have not shown the weight किसानों ने गेहू नहीं बोया है तो the farmers subject था यह object बना दिया जाएगा जैसा कि नियम है पैसिवाइस जिब हम बनाते हैं तो दिया गया वाक्त के subject को object बना देते हैं object को subject बना देते हैं कि हम अबजब्चन सबसे पहले लिख देते हैं क्योव इनक में था अबजब्च था तो सबसे पहले लिख दिए सब्जेक्त के जगें उसके बाद वीट एक वच्च ने इसलिए हैज लगा दिया वीट हैज नाट बीन क्योंकि उपर नाट था निगेटिव था तो नाट बीन वर्फ सो की थर्ड फार्म सोन बाई लगाया और जो न्यू अबजेक्ट हमारा बना वो फार्मर बना तो बाई दी फार्मर तो पैसिवाइस बन गया दवीट हैज नाट बीन सोन बाई दी फार्मर गयों किसानों के द्वारा नहीं बोया गया है तीस्ता एक्टिवाइस यह साथ नो अंसर टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस का है है सुरेश रिटेन ने से क्या सुरेश ने एक निमंद लिखा है अब इसमें हैल्पिंग वर्ब हैज सबसे पहले है तो इससे एक क्लियर हो गया कि यह साथ नो अंसर टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस है अब इसके लिए इसकी पैसे बनाने के लिए हम यह साथ नो अंसर टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस वाला रूल लगाएंगे इस टेक्शर लगाएंगे तो रूल क्या है कि पहले हैज लगा दीजिए फिर हैज यह है फिर निव सबजेक्ट फिर बीन फिर वर्ब की थर्ट फार्म फिर बाई फिर निव अबजेक्ट है फिर कुश्चन मार के तो हैज लिखा एजने से अबजेक्ट था इसको बनाया सबजेक्ट हैज एजने से फिर बीन बीन के बाद वर्ब राइट की थर्ट फार्म देटेन है जहने से बीन रिटेन बाई लगाया है जहने से बीन रिटेन बाई फिर सुरेस सुरेस सब्जक्ट था यह अबज़क्ट बन गया तो अब पैसी वायस बन गया है जहने से बीन रिटेन बाई सुरेस चौथास एक्जामपल मैंने लिखा है Question Word Type Integrative Sentence का क्योंकि देखिए इसकी सुरुआत Question Word से Question Word Type Integrative Sentence की सुरुआत Question Word से होती है Question Word उन वर्ट को कहते हैं जिसे Question मना जाता है जैसे Which, What, Where, When, Why आदि तो Who have seen the Jew किसने चिडिया घर देखा है इसका नियम हमने लिखाया है structure लिखाया है कि by लगाईए Question Word लिखिए has या है लिखिए subject फिर बीन फिर अपकी third form फिर question mark तो by लिखा whom लिखा who का whom हो गया by whom has लगाया क्योंकि जू एक वचन था एक वचन subject था तो has लगाती है by whom has the Jew फिर बीन seen question mark by whom has the Jew been seen ये आप इस तरह से हम present perfect tense के active voice को passive voice में बदलते हैं thanks for watching the video और